केंड हुआ है दिए ये साली और टिया विल्कम को डिखाते हूं हमारे गनपती मंदीर के गनपती जी का आगमां कितने जोरो सोरो से होता है जब तक आपको हमारे सेलीब्रेशन दिखाते हैं तब तक जल्ली जल्ली कमेंट करो गनपती बबबा मोरिया कि अज़ो गाई जली से कामेंट में बताओ अपको हमारे गनपती बापा कैसे लगे और आप देख रहे हो कितनी धीड गनपती बापा एक सीजर एक लिव चलो चलते ही डिकोरेशन करने तो इस बार हमने सोचे कि कब पाला कुछ डिजाइन करें तो उसके लिए हम क्या करें ता आप देखिए और वीडियो का मज़ लिजे और अभी तक लाइक शर सब्सक्राइब नहीं किया और कोरो भी कि कर दो प toolbox लाइब उसके का लिवान जहीं का कि ट्मी धार सब्सक्राइबा तो उसके समान को में वाला किछ्ण्ध्टने ऩर jegail सक्के का छुछ इस वेंने समाने का मौड़ पे पाला ही किश्ध्टने कर थाला हुआ सो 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 हमारा आधा डेकोरेशन तो हो चुका है चोलो मैं दिखाती हूँ इतने देर बेट के हमने के के किया हमारे डेकोरेशन के से लगा कमें में जरूर बताना चलो चलते हैं गनपत्ती की देने के लिए कर दो चलते हैं जरूर बताना पहले डेकोरेशन उक्यों के लग रहा था पर अब लग रहा है ने डेकोरेशन परफेक्ट अज गनेश चतुत्ती के साथ एक और इंपोर्टन फेस्टिवल था वो था पर्यूशन हमारे जैन लोगों में इंडिका बहुत महत्व है तो गनपती वापा जी के आरती के पहले हमने हमारा प्रतिकमन पूरा किया उसके बाद हमने की गनपती जी के आरती थी के तो प्रतिकमन इह सबद्सकी गैया ही झाल झाल में लगने जोगरी नहीं, झाल झाल झाल, झाल झाल